आज हम चर्चा करेंगे जमु कश्मीर में जो elections, assembly elections अनाउंस किये गये हैं उसके बारे में यह जो elections है, यह 10 साल के बाद assembly elections हो रही हैं और एक बहुत ही नए political landscape में हो रही है 2019 में जमु किशमीर को की अटॉनमी को एरोड कर दिया गया था पूरी तरह से खत्म कर दिया गया था और जमु किशमीर को तक्सीम कर दिया था दो union territories में एक लड़ाक की जिसमें कोई assembly नहीं होगी और एक जमु किशमीर की जमु किश्मीर की assembly में पहले 87 members हुआ करते थे 117 officially जिसमें से 24 seatें जो थी वो पाकिस्तान administered किश्मीर के लिए reserve की गई थी वो seatें वही reserved है चार seatें जो लदाख की हैं वो निकाल दी गई है यानि की लदाख को अब कोई representation जमु किश्मीर की assembly में नहीं मिलेगा सो बच जाती है 83 seats जब जमु किश्मीर reorganization act जब लागू हुआ 2019 में तो इसमें इजाफा हो गया उन seat वे इसके तहट the act में लिखा गया कि 83 seats से seats will be increased to 90 और जब delimitation commission बनी उसकी 2022 में report आई तो ये 90 seat का total बनाया गया और जो delimitation ने distribute किया इन seats को जो 7 extra seats थी 6 seat जमु प्रोविंस के लिए और एक seat किश्मीर की प्रोविंस के लिए 90 seat जितनी भी अब जो जिन पे elections हो रही है उसमें एक massive restructuring of boundaries की गई है बहुत बड़े पहमाने पे जो electoral map है उसको तबदील किया गया है boundaries को reshape किया गया है नई constituencies बन के आई हैं जिनका अभी समझना भी पूरी तरह से बहुत मुश्किल है इसके इलावे पास lieutenant governor के पास powers हैं कि वो 5 seatे nominate कर सकता है जिनके पास voting rights होंगे उसमें दो किश्मीरी migrants के लिए seatें दो women की nominations जो पहले भी हुआ करती थी लेकिन उनके पास voting powers नहीं थे और एक seat पाकिस्तान occupied किश्मीर refugees के लिए और अभी जो 90 seatों पे जो election हो रही है election की announcement के बाद electioneering जो है within political parties and organizations एक बड़े पैमाने पे एक शुरू हो गई है और वो बहुत most seats पे उनका एक alliance रहेगा सिर्फ पांच seatों पे वो एक उन्होंने कहा है इसको friendly contest का नाम दिया है जिसमें N.C. के भी candidates होंगे और Congress के भी candidates होंगे PDP इस alliance का हिस्सा नहीं है और इसलिए जो ने ने शुरुआत जो electioneering की है उसमें PDP N.C. की नोग जोग भी शुरू हो गई है और BJP जो की अपने constituency को strengthen करने की कोशिश कर रही है शुरू में ये controversy में involved हो गई क्योंकि जब nominations की list आई दिल्ली से बन कर तो उस पे बहुत बड़ा हंगामा शुरू हो गया BJP के दफतर में BJP के जो कार्य करता है उनकी तरफ से protest हुआ कि उनका कहना था कि ने ने parachute होकर leaders जो है जो इन्होंने नया नया party को join किया है उनके नाम उस list में है और पुराने loyalists को drop कर दिया गया है तो इतना हंगामा जादा हुआ कि वो list withdraw हुई और धीरे धीरे तीन lists आई है जिन में कुछ नामों की तबदीली भी है तो ये भी एक indication है कि आगे इस development को देखना जरूरी है कि ये कैसे shape up होगा इसके इलावा जो चोटे चोटे फरंट्स हैं जैसे अपनी party या आजाद की party पीपल्स conference जिनोंने हाल ही में parliamentary elections बहुत जोरो शोर से उसमें हिस्सा लिया लेकिन उनकी जो performance है वो इतनी बुरी निकली कि लगता है ground level पे उनका जो ground है वो फिसलता जा रहा है और वहाँ पे बड़ी resignations बड़े पैमाने पे हो रही है बहुत सारे लोग वो parties छोड़कर main regional parties को join कर रहे हैं इसके इलावा एक नई चीज़ जो बरके आई थी वो भी parliamentary elections में जो बारा मुला की seat पर engineer रशीद का phenomenon था अवामी इतिहाद party जो उनकी है उनकी जीत के बाद वो अपने आपको एक बहुत बड़े पहमाने पे consolidate कर रहे हैं और ने-ने members उसका हिस्सा बन रहे हैं उनका कहना है कि वो बहुत सारी seats पे contest भी करेंगे और एक नया trend जो उबरके आ रहा है वो है कई independence का इस election में हिस्सा लेना या उनकी eagerness इस election में हिस्सा लेने की जिसमें जमाते इसलामी जो की elections को boycott किया करती थी पिछले 30 सालों में वो elections में हिस्सा लेंगे as independence आफजल गुरू के भाई सुना है election में खड़े हो रहे हैं पिछले कुछ दिनों में सरजन बरकती जो एक cleric है separatist ideology रखते हैं और जिन्हें 2016 की agitation का एक face भी माना जाता है उनकी तरफ से भी nomination हुई थी लेकिन उसको reject कर दिया गया है और इन सब developments को और खास वर पे जो independence जॉइन कर रहे हैं electoral fray को इसको बड़ी different तरीकों से ground level पे देखा जा रहा है सवाल उठ रहे हैं क्या ये organic है कुछ लोगों का मानना है कि ये organic development है दूसरे लोगों का मानना है कि ये manipulation भी हो सकती है और सवाल उठ रहे हैं कि is it rigging by another means elements हैं ये क्या शकल लेती हैं क्या इसका form होता है ये कितनी impactful होंगी ये आने वाले कुछ दिनों में पता चलेगा लेकिन फिलहाल गौर तलब बात ये है कि जो assembly जो भी चुन के आएगी उसके powers जो हैं वो limited होंगे क्योंकि जमु किश्मीर अब state नहीं है ये एक union territory है और union territory के powers महदूद होते हैं recently एक home ministry का भी order आया था जिसके तहत lieutenant governor जो भी होगा उसको जादा powers दिये जाएंगे over and above the assembly के जितने भी decisions assembly में लिये जाएंगे जो executive के decisions होएंगे वो जब तक lieutenant governor की मनजूरी नहीं होगी उसको valid करार नहीं दिया जाएगा तो इसके तहत जो भी prospective assembly आएगी वो बहुत ही powerless होगी और माना जाता है कि उसके powers जो है will be more limited than a municipal body तो एक तरफ discourse national level पर ये चल रहा है कि elections को कि जमू कश्मीर में elections को देखा जा रहा है कि whether democracy will return with these elections लेकिन जो assembly के powers होंगे उसको मदे नजर रखते हुए ये लगता है कि जो bureaucratization of administration पिछले 5 साल में हुई है वो जारी रहेगी और जो भी सरकार आएगी वो एक कटकुतली सरकार होगी न्यू देली की ये तो पहले भी माना जाता था कि जमू कश्मीर में पहले भी जो सरकारे रही है वो puppet regimes रही है लेकिन अब जो है manipulation का scale और level कहीं जादा हो सकता है इन सब चीजों के बावजूद की जमू कश्मीर की जो assembly है उसके इक्तियार बहुत कम होंगे उसके बावजूद यहाँ पे election जो है election campaigning जो है वो full swing पे शुरू हो गई है और हर एक party they are trying to invest their best 80 चोटी का जोर लगा रहे हैं और ऐसा लगता है कि एक बहुत bitter contest होने वाला है बहुत सारी parties और individuals frame में होएंगी तो क्या यह एक सिरफ scramble for power है definitely कुछ चीजों से अंदाजा होता है कि इसके signs हैं लेकिन जो scramble for power है वो एक powerless assembly के लिए है तो क्या यह सिरफ power के लिए लड़ाई है it seems that it is more a fight for political legitimacy और बहुत सारी parties और stakeholders जो हैं वो अपनी political legitimacy के लिए इस election में लड़ रहे हैं और इसलिए भी अप 80 चोटी का जोर लगा रहे हैं यह political legitimacy इतनी एहम क्यों है for different parties it is different reasons BJP का एक पुराना ideological ambition रहा है कि जमू किश्मीर जो की एक soul Muslim majority region state थी पहले इंडिया में उसमें अपना सैफरन जंडा काड़ना चाते हैं और एक अपनी हकूमत लाना चाते हैं और उनके लिए ये भी इसलिए भी जरूरी है इस election में अच्छा perform करना या उसको जीतना क्योंकि पिछले पांच साल में जो उन्होंने एक political narrative चलाया है positivity का development का progress का उनके लिए ये important है उसको prove करना कि election जीतके कि ये जो positive developments की हम बात कर रहे थे वो सही थी जहां तक regional players का सवाल है national conference और people's democratic party का जिनकी जो political activities है completely marginalized हो गई है पिछले पांच साल में जिनकी parties काफी बिखर गई है खास तोर पे PDP की उनके लिए ये बहुत एहम है कि वो अपना जो lost space है उसको recover करें और reclaim करें Congress जो एक बहुत बड़े पैमाने पे भी election में हिस्सा ले रही है और अपने आपको देखती है as a national alternative उसके लिए भी बहुत जरूरी है कि वो अपनी legitimacy जमू किश्मीर में किसी ना किसी तरह से दिखाए अब ये थी एहम बात की election के जो जमू किश्मीर में election के बाद assembly बनेगी कि उसके powers क्या होंगे और इस election का मतलब क्या है लेकिन जैसे जैसे ये election का drama unfold होगा हम इसके बारे में और चर्चा जारी रखेंगे अगली कई episodes में और फिल हाल के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक और episode के साथ शुक्रिया अनुरादा बसीन, the Managing Editor of the Kashmir Times, which is now available in a digital format. We bring you in-depth coverage and news analysis to combat the erasure of Jammu, Kashmir and Ladakh. For this, we need your support. Join us in our fight. Become a member today by paying an amount of your choice. Also subscribe to our YouTube News Channel and our Newsletter for free. Thank you.